कई लोगों को लगता है कि हम पेरेंट्स को इंग्लिश नहीं आती है, तो अगर वो ट्रैवल करना चाहे तो आपको कोई प्रॉब्लम आई कहीं पर? Visit visa पे क्या यहाँ पे लोग जॉब कर सकते हैं? एक तो अब बात कर लेते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। सबसे पहले तो hello guys, so welcome back again to Hum Tum In England. मैं हूं गौरव और मेरे साथ यहाँ पे पापा बैठे हुए हैं। तो काफ़ी टाइम हो गया यूके में मम्मी पापा आए हैं visitor visa पे, और आप में से भी काफ़ी सारे लोग होंगे जो यहाँ पर अपने पेरेंट्स को visitor visa पे बुलाने का प्लान कर रहे होंगे, तो उनको आपको समझ नहीं आ रहा हो कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, क्या क्या प्रोसेस होता है। तो आज इस वीडियो में हम पूरा प्रोसेस कवर करने वाले हैं। हमें टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो अब टाइम मिला है तो हम ये पूरी डिटेल में वीडियो आपके लिए बना रहे हैं। और ये भी डिस्कस करेंगे कि मम्मी पापा का एक्सपीरियंस कैसा रहा वीएफएस में जाने का और वहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने पड़ते हैं, या अगर आपके मम्मी पापा इंडिया में वहाँ पे जॉब करते हैं, आपकी मम्मी हाउसवाइफ है, पापा बिजनेस करते हैं या रिटायर्ड हैं, उस केसेस में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, तो वो सारी चीज़ें इस वीडियो पे डिस्कस करने वाले हैं हम। तो स्टार्ट करते हैं फिर आज की वीडियो से। तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले पापा का एक्सपीरियंस जान लेते हैं कि एक्सपीरियंस इस बार का कैसा रहा और पिछले टाइम से कितना डिफरेंट था। तो पापा जी, इस बारी तो आप जब वीएफएस सेंटर गए तो आपको कुछ भी लेके जाना नहीं पड़ा, तो क्या क्या चीज़ें आप लेके गए थे वैसे वहाँ पे?
हाँ, इस बार जैसे ऑनलाइन ये जो आपका सिस्टम है, इसमें हमें बहुत फ़ायदा हुआ कि हमें ज़्यादा डॉक्यूमेंट, एक तो पासपोर्ट तो होता ही है, वो तो वहाँ हमें जमा ही कराना होता है, वीज़ा के लिए जाता है वो।
हम्म। हाँ, पासपोर्ट था। हम्म। हम्म।
तो पासपोर्ट के साथ उन्होंने ज़्यादा एक अ, आधार कार्ड आईडी लिया था।
हाँ।
ऑन ऑन टाइम हम पहुंच गए थे वहाँ पे, उसमें हम गए थे और वहाँ जब मैं डॉक्यूमेंट्स के लिए जहाँ जिस विंडो पे हमें भेजा गया तो उन्होंने कहा नहीं आपके डॉक्यूमेंट्स जो है सारे हमारे पास पहुंच गए हैं।
हाँ। अच्छा अच्छा, तो मतलब इजी रहा आपका प्रोसेस वहाँ पे।
हाँ, इजी रहा उन्होंने।
तो बेसिकली स्टार्टिंग में डॉक्यूमेंट्स के उसके लिए पासपोर्ट लेके गए, आधार कार्ड लेके गए, रिटायरमेंट लेटर पापा ले गए थे अपना ओरिजिनल, बट उसके साथ में एक होता है वीएफएस का अपॉइंटमेंट लेटर, वो भी साथ में ले जाना होता है कि उनको पता हो कि हाँ भाई इनकी अपॉइंटमेंट है, वो दिखाना पड़ता है बाद में।
हम्म।
तो ये आपका एक्सपीरियंस है, बिल्कुल स्मूथ था और इस बार हमने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड ही कर दिए थे, तो कोई दिक्कत ही नहीं रही प्रिंट करवाने की, फाइलें बनाने की, कुछ भी नहीं था, तो ईजी था प्रोसेस।
हम्म। क्योंकि लास्ट टाइम पे तो सारे डॉक्यूमेंट्स पहले आपने मेरे पास भेजे, क्योंकि हमें बेसिकली वहाँ लेके जाने थे वो।
हाँ। हाँ।
फिर वहाँ के वहाँ से मैंने प्रिंट आउट निकलवाए सभी के। उसके बाद जब पूरी फाइल वहाँ लेके गए अंदर तो एक तो थोड़ी सी इंग्लिश की भी प्रॉब्लम हो जाती है।
अलग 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 है। हाँ हाँ हाँ, लेकिन वहां पर इंग्लिश बोलते हैं या हिंदी बोलते हैं?
आ, नहीं बोलते हैं, लेकिन वो जब लगाने होते हैं तो डॉक्यूमेंट तो इंग्लिश में होते हैं ना।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अब आपके सारे डॉक्यूमेंट थे वो सेपरेट लगाने थे फाइल में, फिर टाइम भी लग जाता है वहाँ, बहुत टाइम लग गया था लास्ट टाइम में।
हाँ हाँ हाँ। हाँ, ये ये लास्ट टाइम की बात थी, लेकिन अब ये प्रोसेस नहीं है।
हाँ
अब आप अगर बुला रहे हो अपने पेरेंट्स को, सीधा अपलोड करो यहाँ से डॉक्यूमेंट्स, उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है और वो वहाँ जाएंगे, उनका पूरा बायोमेट्रिक होके ये प्रोसेस हो जाएगा।
हाँ।
तो लास्ट टाइम कितना टाइम आपको लगा था? 2019 की बात है।
लास्ट टाइम तो दो ढाई घंटे लग गए थे वहाँ, तीन घंटे।
और इस बार कितना टाइम लगा होगा?
इस बार तो आधे घंटे में हम सारा कुछ फ्री हो गए, आ गए थे।
निकला है बाहर।
और उन्होंने हमारे को वो जो रिसिप्ट दे दी थी, और मैंने थोड़ा सा पूछ लिया था भाई कितना टाइम लगता है, तो ऑलरेडी हमारा पहले वीज़ा लगा हुआ था, तो उन्होंने भी कहा कि पंद्रह से बीस दिन लगेंगे, और करेक्ट दो हफ्ते बाद उनका हमारे पास मैसेज आ गया था, मेल।
हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। हाँ, इस बारी जो वीज़ा है वो विद इन टेन डेज, मतलब टेन वर्किंग डेज और टू वीक्स आप मान सकते हो, एग्जैक्ट टेन डेज में आ गया था वीज़ा। तो वो हम लोग भी हैरान थे कि भाई काफ़ी अच्छा प्रोसेस कर दिया इन्होंने, और हमने कोई प्रायोरिटी नहीं लगवाया था, नॉर्मल लगवाया था हमने वीज़ा, स्टैंडर्ड visitor visa जो एप्लीकेशन होती है।
हम्म।
तो ये तो हो गया वीएफएस का एक्सपीरियंस।
बिल्कुल।
अब इसके बाद जैसे कई लोगों को लगता है कि हम पेरेंट्स को इंग्लिश नहीं आती है, तो अगर वो ट्रैवल करना चाहे तो आपको कोई प्रॉब्लम आई कहीं पर?
नहीं, वो उसके लिए एक लेटर वैसे आपकी तरफ से मेरे को मिल गया था कि उसमें आपने जो भी अपना वो दे दिया था।
हम्म।
तो इमिग्रेशन वगैरह पे भी जब हम गए तो वो थोड़ा सा उन्होंने जब शुरू की बात तो इंग्लिश में ही करते हैं वहाँ तो।
हम्म। हाँ हाँ हाँ, ये यूके के इमिग्रेशन की बात कर रहे हो आप या इंडिया?
नहीं, जब दिल्ली एयरपोर्ट से जब हम जाते हैं इमिग्रेशन पे, तो बात तो स्टार्टिंग तो इंग्लिश से ही होती है उनकी।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ, तो उन्होंने क्या पूछा वहां पे?
तो मैंने वो लेटर उनको दिखा दिया जो आपने दिया था कि भाई मम्मी पापा को वो नहीं आती, इंग्लिश नहीं आती, तो
हाँ हाँ। तो ये जो जितने भी डॉक्यूमेंट्स है ये सारे मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो जो पापा डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं वो एक, एक लेटर मैंने दिया था एयरपोर्ट के लिए स्पेसिफिकली कि अगर कोई इमिग्रेशन ऑफिसर आपसे पूछे कुछ भी आपको नहीं समझ में आए कि क्या बताना है, तो ये लेटर है। उस लेटर में यही होता है जनरली कि मैं अपने पेरेंट्स को बुला रहा हूँ, वो यहाँ पे आ रहे हैं, यहाँ पे रहेंगे, इतने दिन के लिए आ रहे हैं, ये मेरा फ़ोन नंबर है, ये मेरी ईमेल आईडी है, कॉन्टैक्ट करना हो तो आप मेरे से कर सकते हो, आप मेरे से पूछ सकते हो चीज़ें। तो ये सब उन्होंने पूछा।
बस वो उसके बाद फिर उन्होंने हमारे को भेज दिया भाई आगे उसके लिए सिक्योरिटी चेक के लिए।
हाँ, भेज दिया वहाँ से सिक्योर। और यूके में भी आप आपसे पूछा था, वहाँ पे भी आपने लेटर दिया?
और हाँ, वहाँ भी जब मैं इमिग्रेशन पे आए तो वहाँ भी मैंने दे दिया था लेटर, तो वहाँ भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आई।
तो मतलब अगर उनको, तो अगर पेरेंट्स को इंग्लिश नहीं भी आती है तो आप एक लेटर बना के आप उनको दे सकते हो और वो वहां पे जाके दिखा देंगे। कोई भी डाउट होगा, उनको लगेगा कि फोन करना है, वैसे तो फोन करते नहीं है, अगर उनको लगेगा कोई डाउट होगा तो वो फोन कर लेंगे कांटेक्ट करने के लिए।
नहीं कर। हाँ,
तो ये
और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, हमें कोई भी किसी तरह की कोई दिक्कत आई नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और हाँ जी।
इस बार तो अच्छा रहा क्योंकि लास्ट टाइम फर्स्ट टाइम था तो हमें भी लग रहा था यार मम्मी पापा अकेले आ रहे हैं, इस टाइम तो थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस था तो पता था सब कुछ।
हाँ, और बिल्कुल ऑन टाइम अपने फ्लाइट में बैठ गए, तो फ्लाइट में भी अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत अच्छा।
हाँ, और फ्लाइट जो हमने बुक करी थी वो हमने करी थी वर्जिन अटलांटिक वाली, और ठीक रहती है फ्लाइट, फ्लाइट सारी सही है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है।
वर्जिन ठीक। हाँ अच्छा है। हाँ डायरेक्ट फ्लाइट है और अच्छा है उसका।
बट हाँ हम ट्राई करते हैं कि डायरेक्ट फ्लाइट हो, क्योंकि अगर स्टॉप ओवर होएगा तो उसमें फिर प्रॉब्लम आएगी।
हम्म।
तो चलो ये तो एक्सपीरियंस की बात हो गई है कि क्या एक्सपीरियंस रहा। तो अब बात कर लेते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। सबसे पहले तो जो एप्लीकेंट है, मतलब कि मम्मी पापा जो है, उनकी साइड से क्या डॉक्यूमेंट्स देंगे। सबसे पहले डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन फॉर्म जो आपको ऑनलाइन फिल करना होता है। उसके बाद आप उनका जो पासपोर्ट होता है, सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी होनी चाहिए पासपोर्ट के अंदर। अगर नहीं है तो आपको पासपोर्ट रिन्यू करवाना पड़ेगा, उसके बाद वीज़ा लगवाना पड़ेगा। तो मिनिमम सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी होनी चाहिए। उसके बाद एक पर्सनल कवर लेटर लगता है उनकी तरफ से कि वो क्यों जा रहे हैं, क्या रीज़न है और वहाँ पे क्या करने वाले हैं, मतलब बच्चों के साथ रहेंगे, घूमेंगे, जो भी उनकी सिचुएशन है वो एक पर्सनल कवर लेटर में लगती है। तो ये तो हो गए कुछ स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट्स। अब बात कर लेते हैं कि अगर वो, अगर आपके पेरेंट्स मतलब वहाँ पे जॉब करते हैं या फिर बिजनेसमैन है या फिर रिटायर्ड है, तो उस केस में क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो स्क्रीन पे आप जो देख रहे हो ये है सर्विसमैन, मतलब अगर वहाँ पे वो जॉब करते हैं तो एक तो पर्सनल कवरिंग लेटर जैसे मैंने आपको बताया था वो तो लगेगा। एम्प्लॉय की तरफ से एक लीव सर्टिफिकेट लगता है जो एम्प्लॉयर देता है कि हाँ चलो ठीक है वो जा रही है, तो उनकी तरफ से एक लेटर लगेगा। सिक्स मंथ्स की सैलरी स्लिप लगती है, फॉर्म सिक्सटीन लगता है थ्री ईयर्स का, इनकम टैक्स के पेपर लगते हैं लास्ट थ्री ईयर्स के with computation of income, personal bank statement लगती है सिक्स मंथ्स की। वो person who has recently join the job need to provide appointment letter. अगर किसी ने रिसेंटली जॉब जो है वो ज्वाइन करी है तो एक अपॉइंटमेंट लेटर या ऑफर लेटर जो भी उनको मिलता है वो चीज भी लगेगी। तो ये तो बेसिकली एक जो लोग वहां पे जॉब कर रहे हैं वो लगेगा। अगर आपके पेरेंट्स वहां पे बिजनेस करते हैं तो बिजनेस के केस में आ, उनके letter, covering letter on business letter heads, business cards, proof of occupation like company registration certificate of Indian company, company memorandum and article of association, evidence of partnership or uh, ownership, personal and company latest bank statement for past six months, self and company's income tax last three years with computation of income. तो ये लगेगा। इन केस ऑफ माइनर्स, अगर कोई छोटे बच्चे आ रहे हैं तो उनका स्कूल से लीव सर्टिफिकेट वगैरह ये सब चीजें लगेंगी। और अगर कोई रिटायर्ड पर्सन यहाँ पे, फॉर एग्जांपल मेरे जो पेरेंट है, uh, पापा जो है वो रिटायर्ड है, तो उनके केस में जब वो रिटायर हुए थे तो कंपनी से एक रिटायरमेंट लेटर मिला था, हमने वो लेटर लगाया था। और अगर वो रिटायर्ड है तो इनकम टैक्स भी हमने नहीं दिखाया इस बार, इनकम टैक्स के पेपर भी हमें नहीं दिखाने पड़े। और जो मैंने आपको कवर लेटर के बारे में बताया इसमें, तो कवर लेटर का जो टेम्पलेट है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, उसमें सारे डॉक्यूमेंट्स आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो और आप अपने अच्छे से बना सकते हो और फिर वो लेटर यूज कर सकते हो आप वीज़ा एप्लीकेशन के टाइम पे। तो अब बात कर लेते हैं कि आप अगर अपने मम्मी पापा को बुला रहे हो तो मतलब कि आप स्पॉन्सर हो, अगर आप स्पॉन्सर करना चाहते हो। अगर आप नहीं करोगे स्पॉन्सर तो सारा एक्सपेंस जो है वो उनको ही दिखाना पड़ेगा कि जितने भी पैसे यहाँ पे लगने वाले हैं तो उनको दिखाना पड़ेगा अपने बैंक अकाउंट में। तो हमने क्या किया था, हमने अपने बैंक अकाउंट के जो पे स्लिप्स वगैरह होती है या बैंक स्टेटमेंट्स होती है, जितनी भी सेविंग होती है वो हमने दिखाई थी, और साथ ही साथ मम्मी पापा के बैंक अकाउंट में भी दिखाया था। तो अगर आपके दिमाग में इस टाइम पे ये क्वेश्चन आ रहा है कि उनके अकाउंट में कितने पैसे दिखाए थे, तो होता क्या है कि जितने लंबे टाइम के लिए आप आइटिनरी दिखाओगे उतने ज़्यादा पैसे आपको दिखाने पड़ेंगे। कोई भी सेट अमाउंट ऑफ मनी जो है वो गॉव डॉट यूके की वेबसाइट पे नहीं लिखा हुआ। तो अगर आप दो महीने के लिए बुला रहे हो तो कम पैसे दिखाने पड़ेंगे। अगर आप छः महीने के लिए आइटिनरी दिखा रहे हो कि हाँ छः महीने के लिए वो आ रहे हैं और छः महीने के लिए ये चीज़ें करने वाले हैं वो, तो फिर उस हिसाब से आपको पैसे दिखाने पड़ेंगे। तो हमने दो महीने की आइटिनरी दिखाई थी और हमने two lakh rupees each applicant के अकाउंट में हमने शो किया था। ये तो उनके साइड से हो गए और हमारी साइड से हमने भी अपनी बैंक स्टेटमेंट दिखाई थी। तो अब अपने डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो हमारी पासपोर्ट की कॉपी लगती है मेरी और अवी की। अगर हम जॉइंट दिखा रहे हैं यहाँ पे, हम दोनों दिखा रहे हैं हस्बैंड एंड वाइफ कि हम अपने पेरेंट्स को यहाँ पे, पेरेंट्स हो या पेरेंट्स इन लॉ हो, दोनों को यहाँ पे स्पॉन्सर कर रहे हैं और उनको दिखा रहे हैं। तो दोनों स्पॉन्सर की पासपोर्ट कॉपी हो गई, बीआरपी कॉपी हो गई। अगर आप यहाँ पे रेजिडेंस परमिट पे हो, अगर आप यहाँ पे ब्रिटिश सिटीजन हो तो आप, आप सीधा अपने पासपोर्ट की कॉपी दिखा सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ से एक स्पॉन्सरशिप फॉर्म होता है, वो गॉव डॉट यूके की वेबसाइट पे होता है, उसका भी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वो स्पॉन्सरशिप फॉर्म आपको फिल करना होता है, साइन करना होता है, वो आप वीज़ा एप्लीकेशन को सपोर्ट करने के लिए दिखाओगे कि हाँ आप स्पॉन्सर कर रहे हो उनको। उसके साथ साथ एक इन्विटेशन लेटर लगेगा आपकी तरफ से कि क्या आप यहाँ पे उनको क्यों बुला रहे हो, वो यहाँ पे रुकेंगे, आपका एड्रेस क्या है और सारा एड्रेस प्रूफ हो गया, आप क्या जॉब करते हो, आपकी सैलरी कितनी है। उसके बाद आप यहाँ पे जॉब कर रहे हो तो आपका एक एम्प्लॉयमेंट लेटर लगेगा। आप अपने एम्प्लॉयर से बोल सकते हो कि मैं अपने पेरेंट्स को यहाँ पे बुलाना चाहता हूँ, तो आप एक मुझे लेटर बना के देते हो कि मैं यहाँ इस टाइम से जॉब कर रहा हूँ, ये मेरी सैलरी है, और वो लेटर कंपनी हेड कंपनी के लेटर हेड पे होता है, तो वो एक लगेगा। साथ ही साथ आपकी पी सिक्सटी फॉर्म लगेगा। यहाँ पे पी सिक्सटी क्या होता है, यहाँ पे आप टैक्स दे रहे हो, कितना आपने इनकम करी है, कितना आपने टैक्स पे किया है, तो वो आपका पी सिक्सटी फॉर्म लगेगा। बैंक स्टेटमेंट लगेगी आपकी छः महीने की, पे स्लिप दिखाओगे यहाँ पे छः महीने की, मतलब दोनों की। अगर मैं और अभी दोनों हम दिखा रहे हैं कि हम दोनों अपने पेरेंट्स को बुलाना चाहते हैं, क्योंकि कई बार होता है कि आपके सिंगल अकाउंट में इतने पैसे नहीं है, ठीक है, या फिर अगर आप सिंगल एप्लीकेशन डाल रहे हो तो सिर्फ आप अपना डॉक्यूमेंट्स भी दे सकते हो, जरूरी नहीं है कि आपको दोनों के ही देने हैं। मतलब अगर मैं सिंगल स्पॉन्सर कर रहा हूँ अपने पेरेंट्स को तो मैं इनफ बैंक बैलेंस अपने अकाउंट में दिखाऊंगा। अगर मैं जॉइंट बैंक बैलेंस दिखा रहा हूँ, मतलब जॉइंट अकाउंट का दिखा रहा हूँ, तो हमने रिस्क नहीं लिया और हमने, मैंने और अभी दोनों के डॉक्यूमेंट्स लगाए थे। तो सारे डॉक्यूमेंट्स दोनों की साइड से लेंगे, दोनों की बैंक स्टेटमेंट, दोनों की पे स्लिप, दोनों के पी सिक्सटी, दोनों का एम्प्लॉयमेंट लेटर और साथ ही साथ स्पॉन्सरशिप फॉर्म भी दोनों की तरफ से ही लगेंगे। इसके बाद क्योंकि हम दोनों दिखा रहे हैं तो एक मैरिज सर्टिफिकेट भी मैंने ऐड कर दिया था कि yes we are married and we are living here. इसके बाद आपको दिखाना होता है कि आप कहाँ पे रह रहे हो उसका प्रूफ। तो जहाँ पे भी आप रह रहे हो, अगर तो वो आप रेंट पे रह रहे हो तो टेनेंसी एग्रीमेंट दिखाओगे, अगर आपका अपना घर है तो होम लैंड रजिस्ट्री का एक डॉक्यूमेंट होता है वो आप दिखा दोगे। उसके बाद यहाँ के यूटिलिटी बिल्स आप दिखाओगे, पिछले तीन महीने के यूटिलिटी बिल आप दे सकते हो। उसी के साथ साथ आप यहाँ पर काउंसिल टैक्स बिल होता है जो कि सॉलिड प्रूफ है कि आप यहाँ पे रह रहे हो और काउंसिल टैक्स पे कर रहे हो, तो वो आप प्रूफ दे सकते हो। तो प्रूफ ऑफ एकोमोडेशन आपको देना पड़ेगा क्योंकि वो आपके घर पे रहने आ रही है। अगर आप एज अ स्टूडेंट उनको बुला रहे हो यहाँ पे तो ये सब चीजें आपको देने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो खुद अपना स्पॉन्सर करेंगे। तो वो यहाँ पे कहीं जहाँ पे भी रहेंगे, मान लो वो किसी होटल में रहते हैं तो होटल की बुकिंग कॉन्फर्मेशन दिखानी पड़ेगी। तो ये चीज़ें उनको दिखानी पड़ेगी अपनी साइड से, और अगर वो अपने आप को स्पॉन्सर कर रहे हैं तो उस केस में वो ज़्यादा पैसे दिखाएंगे अपनी साइड से। तो अगर आप स्टूडेंट हो तो उस केस में हो सकता है कि उनको ज़्यादा पैसे अपने अकाउंट में दिखाने पड़े। तो जनरल केसेस में यही सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, और स्पेसिफिक केसेस में स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं, वो केसेस डिपेंड करता है कि क्या स्पेसिफिक केसेस है। लेकिन जनरली अगर आप visitor visa एप्लीकेशन लगवा रहे हो अपने मॉम डैड की, तो यही डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। और जितने भी मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स बताए हैं सबका जो टेम्पलेट है वो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है गूगल ड्राइव का, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। और ईच टेम्पलेट आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके बाद आप कॉपी पेस्ट कर पाओगे अच्छे से। अगर आप सीधा ब्राउजर से कॉपी पेस्ट करोगे तो वो नहीं हो पाएगा, तो मेक श्योर कि आप डाउनलोड कर लेना, उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह बना लेना और उसको एडिट करके अच्छे से अपनी वीज़ा एप्लीकेशन फाइल जो है वो तैयार कर लेना। और जो VFS है, VFS के भी वेबसाइट जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। और कई बार लोगों के अंदर ये बहुत मिसकंसेप्शन होती है कि यूके का visitor visa लगवाना काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप सारे डॉक्यूमेंट्स अच्छे से लगाओगे, ईच एंड एवरी डॉक्यूमेंट, और अगर जेन्युइन केस है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, visitor visa इजीली लग जाता है यहाँ पे। अब इसी के बाद रिसेंटली एक न्यू अपडेट आई थी 2024 के लिए कि Visit visa पे क्या यहाँ पे लोग जॉब कर सकते हैं, एक रिसेंट अपडेट आई थी, तो उसकी मैं क्लियरिटी आपको देना चाहता हूँ। जो जॉब के बारे में उन्होंने बताया था वो रिमोट वर्किंग था, मतलब कि remote working is permitted in the UK on visit visa, that means that is for overseas employer. मतलब कि फॉर एग्जांपल अगर आपके पेरेंट्स यहाँ पे आ रहे हैं और वो इंडिया में किसी कंपनी में जॉब करते हैं और उस एम्प्लॉयर के लिए वो यहाँ पे Visit visa पे आके मान लो लैपटॉप ऑन करके रिमोट रिमोट जॉब करना चाहें तो वो Visit visa पे पॉसिबल है, वो कर पाएंगे। लेकिन that should not be the main reason of your visit visa in the UK. Main reason जो है वो विजिटिंग फैमिली, टूरिज्म, यही होना चाहिए। आप ये नहीं बोल सकते कि मैं वहां पे जॉब करने के लिए जा रहा हूँ। तो जॉब पेड और अनपेड वर्क यहाँ पे अलाउड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जॉब करने के लिए आपको एक नेशनल इंश्योरेंस नंबर लेना पड़ता है। कोई भी एम्प्लॉयर के पास आप जाओगे जॉब मांगने के लिए तो वो आपको बोलेगा कि आपके पास नेशनल इंश्योरेंस नंबर है, तो वो national insurance number visit visa पे नहीं मिलता यहाँ पर। तो इसलिए ये एक मिसकंसेप्शन रहती है कि Visit visa पे जाके क्या मैं वहाँ पे जॉब कर सकता हूँ और जॉब करके वहाँ सेटल हो सकता हूँ, तो ये पॉसिबल नहीं है। हम कभी भी ये रिकमेंड नहीं करते कि आप यहाँ पे Visit visa पे आके कभी भी यहाँ पे जॉब ढूंढो या कुछ भी करो, क्योंकि वो इलीगल हो जाता है फिर। और दूसरा, यहाँ पे लोग सोचते हैं कि Visit visa पे आके हम वीज़ा स्विच कर सकते हैं, तो वो भी पॉसिबल नहीं है। Visit visa पे आप सिर्फ विजिटिंग फैमिली, टूरिज्म इसी पर्पस के लिए आ सकते हो, उसके बाद छः महीने मैक्सिमम रह सकते हो, उसके बाद आपको वापस जाना पड़ता है। तो कोई भी ऐसा काम मत करना जिसकी वजह से आपके करियर पे इफेक्ट हो, कुछ भी हो, तो हम लोग कभी भी ये रिकमेंड नहीं करेंगे। एंड आज की वीडियो में हमने ये डिस्कस किया कि क्या मम्मी पापा का क्या एक्सपीरियंस था और फ्लाइट का क्या एक्सपीरियंस था, VFS सेंटर का क्या एक्सपीरियंस था, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। और इसके बाद भी कोई भी आपके डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बता सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आई है तो हमेशा की तरह लाइक जरूर करना, कमेंट करके बताना कैसी लगी, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।